हेलो गाइस, तो welcome back to my channel Aman Gkains. तो गाइस अगर आपने इसके पहले जो हमारा वीडियो है किसका vocational course Hindi, ठीक है, vyavsayik Hindi का जो वीडियो है part 1 वीडियो आप देख लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। तो चलिए हम इस टॉपिक पर बात करते हैं, मतलब छोटे छोटे टॉपिक हम लिख कर लाए हैं, बस उसी टॉपिक पर बात करेंगे और डिटेल में पढ़ना है तो part 1 वीडियो को जरूर देखें। तो गाइस ये इसमें दिया गया है, हमारा टॉपिक क्या दिया गया है कि सृजनात्मक लेखक, जो हमारा सृजनात्मक लेखक होता है उसे हम मतलब उसका डेफिनेशन किस प्रकार लिख सकते हैं। तो हम क्या कहेंगे, सृजनात्मक लेखक अर्थात नूतन निर्माण, ठीक है, सृजनात्मक लेखक मतलब नूतन निर्माण मतलब नया निर्माण की संकल्पना, प्रतिभा एवं शांति से निर्मित पदार्थ होता है। सृजनात्मक लेखक अर्थात नूतन निर्माण की संकल्पना, प्रतिभा एवं शांतिपूर्ण मतलब शक्ति से निर्मित पदार्थ होता है। सृजनात्मक को ही हम कालरिज कल्पना कहता कहते हैं, ठीक है, अर्थात नव सृजन की वह जीवनी शक्ति जो कालांतरों कवियों, वैज्ञानिकों और दार्शनिकों में होती है, ठीक है, उसे हम क्या कहते हैं, सृजनात्मक लेखक कहते हैं, या कह सकते हैं प्रभावशाली सृजनात्मक। क्या दिया है, सृजनात्मक लेखक लेखन पाठकों का ध्यान आकर्षण करता है एवं पाठकों में रुचि व इच्छा जागृत करता है, उसे भी हम सृजनात्मक लेखक ही कहेंगे। तो आइए हम बात करते हैं क्या सृजनात्मक लेखक के प्रकार क्या दिया है, सृजनात्मक लेखक के प्रकार हम कौन कौन से होते हैं, चलिए हम बात कर लेते हैं हम। तो सृजनात्मक लेखन के प्रकार कौन कौन से हैं, पहला है साहित्य लेखन। तो मैंने इसके पहले वाले वीडियो में भी साहित्य लेखन बना दिया है, अगर उसमें नहीं समझ में आएगा तो इस वीडियो में जरूर समझ में आएगा, तो इस वीडियो को जरूर से जरूर देखें। तो दिया है साहित्य प्राचीन काल से ज्ञान, मनोरंजन और कला को पीढ़ी दर पीढ़ी सजाए रखने का एक उत्तम माध्यम रहा है, ठीक है। तो आप सभी जानते हैं कि साहित्य प्राचीन काल से ही मनोरंजन, कलाकृति और जो हमारे पूर्वज के बारे में पीढ़ी दर पीढ़ी सजाए रखने का उत्तम एक माध्यम साधन है, ठीक है। हमें अपने साहित्य लेखन को कभी नहीं भूलना चाहिए, इतना ध्यान रखिएगा। तो कविता लेखन, दूसरा क्या आता है हमारा कि कविता लेखन, ठीक है, दूसरा हमारा है कविता लेखन। तो प्रत्यक्ष या परोक्ष, ठीक है, प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से अपनी बात को कहने के लिए भाषा और शब्दों का जो कलात्मक रूप होता है, मतलब कलात्मक प्रयोग कविता कहलाता है, ठीक है। इस तरह से हम कविता लेखन की परिभाषाएं लिख सकते हैं। तो दिया गया है, मतलब कुछ कुछ छोटे छोटे पॉइंट को भी जोड़कर हम बड़ी बड़ी पहाड़ बना सकते हैं। तो दिया है कि कविता लेखन अपनी बात और मनोभाव अभिव्यक्त करने का कलात्मक तरीका है, ठीक है। हम कविता लेखन में लिख सकते हैं, कविता जो है अपनी मन की बात और अपनी खुद की स्टोरी भी लिख सकते हैं इसमें। तो कविता लेखन अपनी बात और मनोभाव अभिव्यक्त करने, अभिव्यक्त मतलब दर्शाने, ठीक है, दर्शाने मतलब अभिव्यक्त करने का कलात्मक तरीका है। और नेक्स्ट क्या है कि कविता में भव्य, ठीक है। कविता में भय, बिंब, उपमा, शब्द एवं भाषापूर्ण है। मतलब कविता में जो हम है क्या मतलब सभी प्रकार की भाषा का उपयोग कर सकते हैं, हिंदी, इंग्लिश, उर्दू, फारसी, ठीक है। तो नेक्स्ट क्या दिया गया है हमारा, कविता लेखन में कलात्मक के साथ साथ सहजता भी आवश्यक है, सहजता भी उसमें आवश्यक है, इतना ध्यान रखिए। यदि आप कविता लिख रहे हैं तो उसमें सहजता भी चाहिए, जिससे वह पाठक से जुड़ सके, मतलब जिससे वह पाठ से जुड़ सके, मतलब जिससे रिलेटेड कविता लिख रहे हैं उसमें सजगता जरूर होनी चाहिए, ताकि लोगों को बहुत अच्छी तरह से समझ में आने लगे। नेक्स्ट क्या दिया गया है हमारा, नेक्स्ट दिया गया है कि कहानी लेखन। तो हमारा कहानी लेखन, कविता और कहानी में बहुत फ़र्क होता है, ठीक है। तो कहीं कविता क्या है, कविता में भी बताया है, उसमें सजात्मक कलात्मक के साथ साथ सजात्मक भी होनी चाहिए, छोटी से पॉइंट है। तो कहानी लेखन में क्या होता है कि किसी सत्य या काल्पनिक घटना का मतलब उच्चारण करना या व्यवहार चित्रण कहानी कहलाता है, ठीक है। किसी सत्य या काल्पनिक घटना का विवरण या मतलब लिखना, ठीक है, किसी सत्य या काल्पनिक घटना का व्यवहार चित्रण करना कहानी कहलाता है, ठीक है। आधुनिक समय में पीटर सेलिंग क्या दिया है, दिया है आधुनिक समय में कौन वैज्ञानिक थे, पीटर सेल को मतलब कहानी लेखक थे पीटर सेलगिन ने कहानी के मूल कारक प्रकारों को बताया है। कौन कौन से कारक प्रकार बताए हैं, क्रिया एवं एक्शन, संवाद और डायलॉग, ठीक है। ये क्या है, क्रिया एक्टिव और एक्शन, ठीक है, एक्टिव और एक्शन और संवाद और क्या है डायलॉग, ठीक है। ये सभी क्या है, कहानी लेखन की क्या है, क्रियाएं हैं, मूल प्रकार हैं। तो कहानी सत्य घटना या काल्पनिक घटना का रूपांतरण करता है एक तरह से। तो नेक्स्ट देखते हैं हम क्या दिया है। और कहानी में देखिए एक प्रकार कौन कौन से बताए गए हैं। दिया है विचार या भ्रष्ट, ठीक है, विचार या भ्रष्ट दिया है। तो सा, सार या समरी और विवरण या डिस्क्रिप्शन, ठीक है। हमारे कहानी में विवरण और डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन मतलब उसके रिलेटेड, ठीक है, जो रिलेटेड हम चीज़ कर रहे हैं उससे रिलेटेड बहुत सारी हमें चीज़ें लिखना होता है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, छोटी सी। जैसे वो मान लीजिए सोशल मीडिया के चैनल पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखते हैं या कैप्शन बॉक्स में लिखते हैं, बस उसी तरह से डिस्क्रिप्शन बॉक्स भी होता है। तो नेक्स्ट क्या है हमारा, कहानी साहित्य की गद्यात्मक विद्या है, ठीक है। कहानी जो है वो कहानी है, जो कहानी हमारी होती है स्टोरी, वो साहित्य की गद्यात्मक विद्या है, मतलब गद्य की विद्या है, जिसमें किसी काल्पनिक रूपात्मक, ठीक है, जिसमें किसी काल्पनिक चीज़ों का ब्यौरेवार, मतलब उसका मतलब क्रम बारे क्रम विवरण होता है। नेक्स्ट क्या है, दिया है कभानक, ठीक है, जो कहानी होता है वो प्लाट साथ ही कहानी में आकर्षक प्रारंभ, दिलचस्प पात्र परिकस संदर्भित भाषा शैली एवं एक बेहद, ठीक है, बेहद मतलब उसमें ऐसा चीज़ का स्थापना होता है, स्थापना की आवश्यकता होती है, ठीक है, माइलेजेक्स और स्थाप की स्थापना होती है, स्थापन की स्थापना होती है, ठीक है। मतलब एक तरह से कह सकते हैं कि कहानी समझ लीजिए कि अपने मन मतलब मन में जो हमारे विकार उत्पन्न होता है बस उसी से रिलेटेड मतलब कहानी लिख सकते हैं हम। कहानी लिखने के लिए शांत वातावरण की भी ज़रूरत होती है, ठीक है गाइस। तो नेक्स्ट देखते हैं हम, टाइम आपको ज़्यादा नहीं लेंगे। तो नाटक लेखन क्या है? नाटक, नाटक तो आप सभी जानते हैं कि नाटक लेखन वह विधा है जिसके, जिसे दर्शकों के सामने प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से मंच के लिए क्या दिया है, कथात्मक शैली में लिखा जाता है, मतलब कथात्मक शैली, ठीक है। नाटक क्या है? नाटक दृश्य काव्य का उदाहरण है। जो हमारा नाटक है दृश्य काव्य का उदाहरण है। और दूसरा क्या दिया है हमारा कि प्राचीन भारतीय साहित्य शास्त्र में नाटक को दृश्य काव्य माना जाता है। क्या नाटक को दृश्य काव्य मतलब चित्रण वाला दृश्य काव्य माना गया है, जो दर्शकों के सामने मंचित होता है, दर्शकों के सामने हम मंचित करते हैं। एक तरह से रामायण जो होता है, रामलीला होता है, उसे हम ही नाटक भी कह सकते हैं। नाटक में दृश्य एवं संवाद उसकी क्या है, रीढ़ की हड्डी होती है। नाटक में जो दृश्य एवं संवाद होती है उसकी रीढ़ की हड्डी होती है, ठीक है, रीढ़ की हड्डी होती है, मतलब एक तरह से मुहावरा ले लिया गया है यहाँ पर। तो अगला देखते हैं हमें क्या दिया गया है। नेक्स्ट में दिया है कि नाटक की भाषा जीवनी होनी चाहिए, उम्र पर अभिनय किया जा सके। जो हमारी नाटक है उसमें जीवनी मतलब एक जीवात्मक वैल्यू होनी चाहिए, मतलब इसमें ऐसा लगे कि हाँ सच में रियल में ऐसा ही होगा या ऐसा हो रहा होगा, ठीक है, उसमें जीवात्मक शैली भी होनी चाहिए। नेक्स्ट क्या है, कहानी का नाटक रूपांतरण बहुत ही प्रचलित है। जो हमारा कहानी का नाटक रूपांतरण है वो बहुत ही प्रचलित है और इसके लिए घटनाओं के संवाद तथा दृश्य के परि-, में परिवर्तित करना होता है। जो घटना होती है उसे हमें, जो हमारे साथ घटना बीत चुकी होती है, बस उसे हम एक छोटे से दृश्य के माध्यम से या नाटक के माध्यम से हमें लोगों को अवगत कराना होता है या दर्शाना होता है। और नेक्स्ट देखते हैं हम, दिया है डायरी लेखन। तो गाइस इसके पहले भी हमने पहले part 1 में वीडियो में डायरी लेखन के बारे में बताया है। तो दिया है, तो डायरी लेखन में हम एक निश्चित अवधि पर तिथिवार अपने जीवन में हुई किसी भी घटना, अपने विचार और निजी भावनाओं की अभिव्यक्ति कर सकते हैं। तो जो डायरी होती है उसमें हम अपनी मन की बातें मतलब कुछ भी लिख सकते हैं जो हमारे दैनिक जीवन में घटनाएँ घट रही हैं। सुबह से उठते हैं, जैसे मान लीजिए कि सुबह उठते हैं आप, ये करते हैं वो करते हैं, बस उसी चीज़ें से रिलेटेड होती है डायरी, ठीक है। तो डायरी लेखन एक चिंतनात्मक निजी अभिव्यक्ति है, किंतु उसका प्रकाशन भी हो सकता है, ठीक है। यदि आप डायरी भी लिख मतलब लिख रहे हैं तो एक मतलब चिंता में मतलब चिंतात्मक शैली भी होती है।
यदि आप डायरी लिख रहे हैं तो आप उसके प्रकाशन भी हो सकते हैं, मतलब उसका जो लिख डायरी लिखता है तो वही उसका प्रकाशन होता है। तो डायरी लेखन एक चिंतनात्मक निजी अभिव्यक्ति है, किंतु उसका प्रकाशन भी अलग अलग प्रकाशन भी हो सकता है। क्या है डायरी और डायरी आधारित, क्या दिया है डायरी और डायरी आधारित अन्य विधाकों में अंतर होता है। तो नेक्स्ट क्या दिया गया है हमारा, नेक्स्ट दिया है रेडियो, सिनेमा और इंटरनेट के लिए सृजनात्मक लेखन में क्या महत्व है। तो दिया है रेडियो, पठ कथा लेखन और क्या दिया है ब्लॉग लेखन, ब्लॉग, ठीक है। तो हम बात कर लेते हैं क्या दिया है, छोटे छोटे पॉइंट्स हैं कुछ। तो रेडियो नाटक में किसी भी कथात्मक के अनुसार भव्यता क्या दिया है, माध्यम के लिए नाटक तैयार किया जाता है, ठीक है। और क्या दिया श्रोता के हिसाब से डाला गया, क्या श्रोता के हिसाब से टाला जाता है, ठीक है। रेडियो नाटक में हमें मंच की जगह श्रोता की श्रवण शक्ति को बांध कर रखना होता है, क्या श्रवण शक्ति को बांध कर रखता रखना होता है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, रेडियो नाटक विभिन्न उद्देश्यों के साथ साथ खेले जा सकते हैं एवं एकांकी एकांकी की भी हो सकते हैं, क्या है एकांकी भी हो सकते हैं और धारावाहिक भी, ठीक है। जो हमारा रेडियो जैसे मान लीजिए टीवी क्या है, एक रेडियो के माध्यम से ही हम लोगों को नाटक या सृजनात्मक नाटक के माध्यम रेडियो में भी हम नाटक कर सकते हैं, लोगों को दिखा सकते हैं। तो रेडियो के माध्यम से टीवी हो गया, रेडियो हो गया, वॉल्यूम वाला जो रेडियो हो गया, ठीक है, कई तरह के रेडियो आते हैं। तो नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं हम। नेक्स्ट क्या है, पटकथा टेलीविज़न आधारित कथात्मक विधाओं जैसे सिनेमा, धारावाहिक एवं आजकल इंटरनेट आधारित वेब सीरीज में काम आती है। क्या काम आती है? रेडियो। पटकथा, नेक्स्ट क्या है, पटकथा लिखने का अपना विशिष्ट विज्ञान है। जो पटकथा है उसमें अपने आप न, लिखने का एक विशिष्ट ज्ञान है, जिसे सीखना एवं कैमरा और फिल्म निर्माण के कुछ तकनीकी पक्षों के परिचित होना आवश्यक है, ठीक है। यदि हम पटकथा लिख रहे हैं, मतलब उसके बारे में जानना चाहते हैं, तो उसमें उसके लिए हमें कुछ तकनीकी ज्ञान और फिल्म निर्माण और वीडियो एडिटिंग या कह सकते हैं कैमरे से रिलेटेड जानकारी होनी चाहिए। नेक्स्ट क्या है, पटकथा लेखन में भी एक्ट क्या दिया है, एक्ट स्ट्रक्चर के जरिए प्लाट के तीन हिस्से आत्म आत्मा किए जा सकते हैं, ठीक है, अलग अलग किए जा सकते हैं। क्या पटकथा लेखन में भी स्पष्ट स्ट्रक्चर के जरिए प्लाट के तीन हिस्से अलग अलग किए जा सकते हैं। तो हम पटकथा को भी तीन तरीके से लिख सकते हैं, नीचे बताया गया है। तो नेक्स्ट क्या है, पटकथा का अर्थ है पर्दा और कथा का अर्थ है कहानी। अंत पर्दे या स्क्रीन के लिए दी गई लिखी गई कहानी पटकथा कहलाती है, ठीक है। जो हमारा सिनेमा होता है वो एक पटकथा है, जो मतलब शादी विवाह में जो जाते हैं सिनेमा जाते हैं, पर्दे पर दिखाए जाते हैं प्रोजेक्टर के माध्यम से, उठे उसे ही हम पटकथा कहेंगे। तो दिया है अंग्रेजी में इसे हम स्क्रीन स्क्रीन प्ले कहते हैं। क्या कहते हैं? पटकथा को अंग्रेजी में हम स्क्रीन प्ले कहते हैं। तो इसके कौन कौन से भाग अलग भाग हैं, देखिए नीचे दिया है। पटकथा के संदर्भ में ऐसे बहुत सारे तकनीकी पहलू हैं। कौन कौन से? स्क्रीन दिया है, एक्शन दिया है, जूम और क्लोजअप, ये क्या है? चारों हैं पटकथा के संदर्भ में ऐसे बहुत सी तकनीकी हैं। तो नेक्स्ट क्या है गाइस हमारा देख लेते हैं। और, और भी दिया है पटकथा से रिलेटेड तकनीकी। कट्टू क्या दिया है? कट्टू फेड इन और फ्लैश बैक और फ्लैश फॉरवर्ड, इंटर और एग्जीक्यूट और डाली और पुल ब्लैक, ठीक है। ये क्या है? पटकथा से संबंधित तकनीकी ज्ञान है, तकनीकी चीज़ें हैं। नेक्स्ट क्या है? गूगल द्वारा संचालित ब्लॉग। क्या दिया है? ब्लॉग के बारे में पूछ रहा है कि इसके बारे में, ब्लॉग के बारे में पूछ रहा है। तो गूगल द्वारा संचालित ब्लॉगर एवं वर्ड प्रोसेसर ऐसी वेबसाइट का दिया है, वेबसाइट्स हैं जो आप, आपको क्या दिया है, आपको अपना खुद का ब्लॉग बनाने का माध्यम देती हैं, ठीक है। आप अपना खुद का ब्लॉग बना सकते हैं। जैसे ब्लॉग का मतलब होता है कि आप जैसे कहीं भी जा रहे हैं तो उससे उस मतलब जो जो घटना आपके साथ घटी हो या तो मतलब कुछ चीज़ें ऐसी जगह जाते हैं बहुत लोग कि उसके बारे में लोगों को नहीं मालूम होता, तो उसको अवगत कराने के लिए ब्लॉग के माध्यम से ही हम लोगों को अवगत कराते हैं। नेक्स्ट क्या हमारा कि ब्लॉग आजकल ऑनलाइन क्षेत्र में भी बहुत ही कह सकते हैं भावव्यक्ति का उभरता हुआ माध्यम है, ठीक है। जो ब्लॉग है ऑनलाइन के क्षेत्र में आजकल बहुत ही उभरता हुआ एक सृजनात्मक मतलब भावात्मक भावाभिव्यक्त का उभरता माध्यम है। क्या है? भाव अभिव्यक्ति का उभरता हुआ माध्यम है, जो एक डायरी की तरह नियमित तथा आमतौर पर स्वस्थ मनोरंजन का जरिया है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है? ब्लॉग लेखन में अपनी लोकप्रियता बढ़ाने को पाठक क्या चाहता है? तो क्या चाहता है, इसका ध्यान रखना होता है। मतलब जो हमारे फैमिलीज होते हैं, मतलब एक तरह से मान लीजिए यूट्यूब पर जो होते हैं तो यूट्यूब एक फैमिली है, तो उसमें जितने भी मतलब क्रिएटर यूट्यूब के जो मेंबर होते हैं, जो मतलब सब्सक्राइब किए होते हैं, उनको मतलब किस तरह का व्लॉग चाहिए, किस तरह का व्लॉग होना चाहिए, मतलब उनको व्लॉग पसंद आएगा कि नहीं, ऐसा कुछ बनाए, तो बस उसी से रिलेटेड होता है ब्लॉग। तो ज़्यादा ब्लॉग के बारे में जानना चाहिए चाहते हैं तो आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं, तो गूगल आपको बता देगा, ठीक है। तो फिलहाल आप जाने दीजिए, तो आप फिलहाल इस vocational course Hindi के पेपर पर ध्यान दीजिए। तो इस वीडियो को जरूर देखिएगा और वीडियो को सभी जगह शेयर कीजिएगा, ठीक है। तो इसका part 1 का वीडियो आपको नेक्स्ट लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो प्लीज़ गाइस यदि हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए, ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन, तरह तरह के नोटिफिकेशन, वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं।